शुरुआत एक कहानी से करते हैं। ये कहानी समझो एक ऐसे इंसान की है जिसने समझो बहुत तपस्या की, मान लो ऐसा कि, और तपस्या करने के बाद भगवान ने उसकी तपस्या से खुश होके उसको एक चमत्कारी कुत्ता दे दिया। क्या चमत्कार था उस कुत्ते में कि वो कुत्ता पानी के ऊपर भागता था, पानी में तैरता नहीं था, पानी के ऊपर भागता था, पानी के ऊपर। तो ये चमत्कारी कुत्ता दे दिया, मतलब जस्ट इमेजिन, बस जस्ट मान लो बस। अब नेचुरली जब आपके पास कोई ऐसा कोई चमत्कारी चीज़ है तो जो आप अपने आसपास लोगों को दिखाना चाहते हो, तो इसने क्या किया इस आदमी ने कि इसने अपने जो पड़ोसी था उसके पास गया और उसको जाके बोला कि चलो आओ घूमने चलते हैं, और साथ में अपना कुत्ता ले लिया। अब देख रहा है कि जो है कि पड़ोसी तो कुत्ते की तरफ ध्यान ही नहीं दे रहा, लेकिन ये चलते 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 चले गए और जो है इनके गांव के पास समझो एक ऐसी जगह थी जहाँ पे एक लेक थी। तो लेक के पास पहुँच के ये और इसका पड़ोसी खड़े हैं और इसने देखा कि लेक के अंदर एक डक तैर रही है, जो बतख होती है ना वो तैर रही है। तो इसने अपने कुत्ते को आवाज़ लगाई कि जो है कि जा ये डक पकड़ के ले आ। तो कुत्ता पानी के ऊपर भागा टक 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 और उसने जाके बतख को पकड़ लिया और बतख पकड़ के ला के और उसने इसके पास छोड़ दी। अब पड़ोसी कुछ बोले ना, अब ये पड़ोसी की तरफ देख रहा है कि कुछ तो बोले कुछ तो बोले, लेकिन पड़ोसी कुछ ना बोले। तो अब धीरे धीरे करके इसने खुद ही बात चलाई, तो इसने पूछा अपने पड़ोसी से कि तूने मेरे कुत्ते के अंदर कोई खास बात देखी? तो पड़ोसी एक मिनट तक देखता रहा और देखने के बाद उसने कहा कि हाँ, खास बात तो देखी कि तेरे कुत्ते को तैरना नहीं आता। बस इस कहानी को मैं यहीं छोड़ रहा हूँ, इसका जो मोरल ऑफ द स्टोरी या जो कुछ भी है वो मैं आगे बताऊंगा अभी। कहानी नंबर दो कि एक जिस ऐसे टाइम का इमेजिन करो जब स्टीम इंजन की आविष्कार हुआ था। नई जनरेशन में बहुत सारे लोगों ने हो सकता है कि वो स्टीम इंजन देखा ना हो, जिसके अंदर कोयले से जला जला के एक काले रंग का बड़े ऐसा इंजन होता था जिसके अंदर कोयला डाल डाल के उस इंजन को चलाते थे। अभी भी आ, कुछ लाइंस के ऊपर वो इंजन चलता है। तो जब उसका आविष्कार हुआ शुरू शुरू में, तो जिस स्टेशन पे लाके खड़ा किया कि आसपास के गांव के बहुत सारे लोग उसको देखने आए कि भाई ये क्या चीज़ है। तो उसमें से एक बुजुर्गवार भी आए। वो जो बुजुर्गवार थे उन्होंने उसको देखा और देख के इतनी भयानक सी एक बड़ी सी एक काले रंग की एक चीज़ खड़ी है जिसमें धुआं निकल रहा। तो उन्होंने अपने साथ वाले बंदे को कहा कि ये ये नहीं चलेगा, ये ये नहीं चल सकता ये। तो पड़ोसी ने पूछा भाई क्यों? तो कहता बस मैंने बता दिया तुम्हें। और कुछ समय बाद, उसी थोड़े समय के बाद इंजन जो है वो चलने लग गया। अब ये बुजुर्गवार ने देखा कि ये चल गया, तो बोलते चल तो गया ये, अब ये रुकेगा नहीं है।
तो अब यहाँ पे इस कहानी नंबर दो है। क्या मतलब है इसका, इससे मैं कहना क्या चाहता हूँ, मैं बाद में बताता हूँ। लेट us move to कहानी नंबर तीन। जैसा कहानी नंबर एक के अंदर चमत्कारी कुत्ता था, ऐसा समझो एक कुत्ता किसी के पास शहर में था। तो एक पंसारी था, एक बनिया था, एक जो एक जो रिटेल की एक दुकान थी, जिसपे क्या होता था कि कुछ दिनों से एक दुकानदार नोट कर रहा था कि रेगुलरली एक कुत्ता आता था और कुत्ते के गले के अंदर जो है एक बैग टंगा होता था और उसके वहाँ पे लिखा होता था कि जो है आप इसका बैग उतार के और आप लिस्ट ऑफ आइटम देख लो। तो वो बैग उतारेगा, उसमें से लिस्ट ऑफ आइटम देखेगा कि इसको ये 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 चीज़ें ए बी सी डी चीज़ें इसको दे दो और इसका जो बिल बने इसके पैकेट में से पैसे निकाल के और ले लो। तो दुकानदार जो है अपना सामान जो उस लिस्ट में लिखा होता था वो डाल देता उसके अंदर और जो पैसे बनते थे वो पैसे निकाल के डाल देता। अभी जब कुछ दिन तक लगातार चलता रहा तो दुकानदार को क्यूरियोसिटी हुई कि अरे साला क्या चीज़ है, ये कहाँ से आता है, क्या कहानी क्या है इसके पीछे। तो एक दिन जब कुत्ता वापस चला तो ये दुकानदार भी उसके पीछे पीछे अपनी दुकान बढ़ा के उसके पीछे पीछे चल दिया कि देखते हैं कि क्या करता है। अब कुत्ता चला, बड़े ईमानदारी से धीरे धीरे चलता जा रहा है। रेड लाइट आई तो रेड लाइट में भी ईमानदारी से चुपचाप खड़ा हो गया कि जब तक लाइट बदली नहीं, ग्रीन नहीं हुई, तब तक उसने सड़क भी क्रॉस नहीं की। फिर सड़क क्रॉस करने के बाद एक बस स्टॉप के ऊपर जाके चुपचाप खड़ा हो गया। तो उस एक बस आई, बस के अंदर कुत्ता चढ़ गया। अब कुत्ते के पीछे पीछे ये दुकानदार भी चढ़ गया और एक कुछ स्टॉप के बाद जाके बस रुकी और कुत्ता अपना नीचे उतरा तो दुकानदार भी पीछे पीछे नीचे उतर गया। और धीरे धीरे कुत्ता चलता हुआ एक घर के पास पहुंच गया और उसने जाके दरवाज़ा खटकाया। अंदर से जो कुत्ते का जो मालिक है वो बाहर निकला और उसने बाहर निकलते ही कुत्ते को डांटना चालू कर दिया, एक किस्म से लातें मारना चालू कर दिया, गालियां बकना चालू कर दिया उसको, कुत्ते को। तो अब ये दुकानदार भागा भागा उसके पास गया कि भाई साहब ये क्या कर रहे हो आप, आपके पास तो एक चमत्कारी कुत्ता है कि मैं तो इस देख के हैरान हूँ और आप इसको जो है इसकी पिटाई क्या कर रहे हो। तो दो कुत्ते का मालिक कहता है ये चमत्कारी कुत्ता लगता है तेरे को, साला इडियट है इडियट। तो साहब इडियट क्यों कह रहे हो इसको, इसने तो ये तो जो जो मैं देख रहा हूँ, जहाँ से वहाँ मैं देख रहा हूँ तो मैंने तो ऐसा चमत्कारी कुत्ता देखा नहीं। कहता इस हफ्ते में दूसरी बार कुत्ते का मालिक कहता कि घर की चाबी ले जाना भूल गया और इसलिए मुझे दरवाज़ा खोलना पड़ रहा है, तो इडियट है कुत्ता। क्या लगता है आपको कि इन तीनों कहानियों में क्या चीज़ कॉमन है? तो अगर आप थोड़ा भी ध्यान से देख रहे हो या समझ रहे हो तो जो कॉमन है वो ये है कि हर कहानी में, हर कहानी में, तीनों कहानियों में एक कैरेक्टर जो है वो घोर तरीके का, मतलब बिल्कुल गंभीर रूप से नेगेटिव, नकारात्मक नकारात्मक आदमी है।
और हम में से हर एक व्यक्ति अपने आसपास इस किस्म के व्यक्तियों से घिरा होता है। मतलब अगर देखोगे तो कोई व्यक्ति ऐसा बचा हुआ नहीं है जिसके आसपास इस किस्म के लोग ना हो। और हर एक बोला तो हर एक की बात कर रहा हूँ मैं। मोटे मोटे तौर के ऊपर अगर देखो तो किस किस्म के लोग हैं जिनसे हमारा डेली रूटीन के अंदर पाला पड़ता है, मतलब हम किस किस्म के लोगों से घिरे हुए रहते हैं, किन से मिलते जुलते हैं। तो कौन कौन से लोग होते हैं आसपास कि एक परिवार के लोग होते हैं कि जिनके साथ हमारा मिलना जुलना या उठना बैठना रेगुलर बेसिस के ऊपर होता है। रिश्तेदार होते हैं, समाज के लोग होते हैं कि जिसके अंदर देख लो अड़ोसी पड़ोसी होंगे, मित्र होंगे आपके समाज में, और फाइनली काम से जुड़े हुए लोग होते हैं। मतलब जो काम आप करते हो, जो वर्क करते हो, जो उससे जुड़े हुए लोग होते हैं। अगर आप व्यापार करते हो तो आपसे जुड़े हुए क्लाइंट होते हैं, आपके पास काम करने वाले वर्कर हैं, और अगर आप किसी ऑफिस में काम करते हो तो उसमें काम करने वाले आपके कुलीग्स हैं, ऊपर काम करने वाले, नीचे काम करने वाले, या जिनके साथ आपका संबंध रहता है आसपास, वो संबंध है। इस किस्म के लोगों से हम जुड़े हुए होते हैं। तो तीन जो कहानियां हैं, तीनों लगभग इसी तीन कैटेगरीज के साथ जुड़ी हुई हैं कि जो आपके परिवार के साथ वाले लोग जुड़े हुए, और समाज के साथ जुड़े हुए, और वर्क प्लेस के साथ जुड़े हुए। इन तीनों को रिप्रेजेंट कर रही हैं तीनों कहानियां। अगर आप देखो तो चाहे वो परिवार हो या समाज हो या काम वाली जगह हो, तो कोई ना कोई कोई ना कोई व्यक्ति उसके अंदर ऐसा होता है जो लगातार लगातार कोई भी सिचुएशन उसको दे दो तो उसका काम क्या है? उसका काम है आपकी निंदा करना, आपको जैसा मौका मिले आपको नीचा दिखलाना, आपको डोमिनेट करना, आपको बार बार याद दिलाना कि तुम कितने निकम्मे हो, कि तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, कि तुम लूजर हो एक नंबर के। और बात या बिना बात के ऊपर जैसे मौका मिलेगा आपके ऊपर गुस्सा करना, आप पर अधिकार जमाना, मतलब इस किस्म से अधिकार जमाना कि अगर आप किसी के पास नौकरी कर रहे हो या किसी के साथ काम कर रहे हो तो जैसे उसने पैसे दे के आपको खरीद लिया और वो आपके छाती पे चढ़ के ही बैठा रहेगा, जैसे आप उसके गुलाम हो। और ऐसे लोग मिल जाएंगे जिनको बात या बिना बात पे जायज़ या नाजायज़ तौर के ऊपर आपको पता है कि वो आपको देख रहे हैं, और जब उनके प्रति उनसे आपको आप अपने प्रति घृणा का भाव आता है, जलन का भाव आता है कि अगर आपने कुछ अचीव कर लिया तो आप ये देखते हो कि rather than they being happy वो जल जाते हैं उस आपकी अचीवमेंट से या आपकी खूबी से।
और देखा जाए तो ये अनुभव आप सब लोगों को होगा, है ना? और ये ज़रूरी नहीं है कि आपके आसपास के लोगों की बात कर रहे हैं। यह भी हो सकता है कि आप ही इसी किस्म के इंसान हो जो अपने रिश्तेदार को, अपने परिवार को, अपने पड़ोसियों को, मित्रों को, कुलीग्स का जिन्होंने जीना आराम कर रखा हो। ये आपकी कहानी भी हो सकती है। और एक और सच है कि अगर आसपास का माहौल किसी भी वजह से, अगर आपके आसपास नेगेटिव लोगों का या नकारात्मक लोगों का या नेगेटिव एनर्जी वाले लोगों का उठना बैठना है या वो लोग हैं, तो उससे डेफिनेटली किसी भी आदमी का जीना मुश्किल हो जाता है। और अगर ऐसे वक्त पे अगर आपको सफलता की बात करो तो आपकी सफलता ऐसे माहौल में आपसे दूर खिसक जाती है, ऑटोमेटिकली खिसक जाती है, आपके अंदर वो भावना ही नहीं आती कि आप कुछ काम करो। अब सवाल यह है, जो महत्वपूर्ण सवाल है, कि क्या इस किस्म के नेगेटिव माहौल से निकल पाना संभव है? मतलब हम घिरे तो हुए तो, लेकिन इसका इलाज क्या है? अच्छी खबर यह है कि ये बिल्कुल संभव है। कम से कम माहौल तो आप डेफिनेटली बेहतर कर ही सकते हो। और मेरा दिल से ये मानना है कि हमारे आसपास जो भी लोग हैं, चाहे वो परिवार के हों, चाहे वो रिश्तेदार हों, चाहे समाज के हों, चाहे वो मित्र हों, चाहे वो कुलीग्स हों, के ऊपर हमारा वो कैसे बिहेव करें के ऊपर हमारा कंट्रोल बिल्कुल भी नहीं है। उस पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है कि वो कैसे बिहेव करें। वो उनकी लाइफ है, वो जैसा भी स्वभाव है उनका, जैसा है सो है। लेकिन हमें अपने खुद के लिए हम कैसे बिहेव करें, हम कैसे, हमारा अपने अंदर इम्प्रूवमेंट कैसे हो, ये पूरी तरह से हमारे कंट्रोल। यानी भूल जाओ कि हमें उन्हें बदलना, याद सिर्फ यही रखना है कि हमें किसको बदलना, खुद को बदलना। और देखना है, क्या देखना है कि हमारे बदलने से हमारे आसपास के माहौल में उसका असर क्या पड़ता है। ये तो जब करोगे तभी पता चलेगा ना। मैंने सुना है कि एक बार एक इंसान था, एक आदमी था, जिसने तय किया कि वो सारी दुनिया को बदल देगा। अब जब कुछ दिन उसने उस पर काम करने की कोशिश की कि वो सारी दुनिया को बदलेगा, तो ही रियलाइज्ड कि यार ये तो बहुत बड़ा काम मैंने अपने सर पे ले लिया कि सारी दुनिया को बदलना तो संभव है नहीं। तो उसने अपनी एम्बिशन को, अपनी चाहत को थोड़ा कम कर लिया और उसने बोला कि ना ना, अब सारे देश को बदलूंगा मैं। ऑब्वियसली कुछ दिनों बाद रियलाइज हुआ कि देश भी बहुत बड़ा टास्क है। फिर उसने बोला ओके नहीं, मैं अपने शहर को बदल दूंगा।
शहर से बदल के वो आया मोहल्ले को बदल दूंगा। मोहल्ले में भी रियलाइज़ किया कि यार ये भी बहुत बड़ी टास्क हो गई। आप देखते ही हो आर डब्ल्यू ए जो होती है, जो जो वेलफेयर एसोसिएशन जो होती हैं, उनको मोहल्ले को एक करने में कितना समय लगता है। तो उसने और स्केल डाउन किया कि अपने परिवार के लोगों पे, भैया इससे ज़्यादा काम नहीं कर सकता मैं, कि इनको बदलूंगा। And then finally he realised कि परिवार के लोगों पे भी उसका जोर नहीं चलता। तो फाइनली उसने तय किया कि वो खुद को बदलेगा और फिर खुद पे काम करना चालू किया। और तब उसको रियलाइज़ हुआ कि खुद को बदलना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी टास्क है, और लेकिन ऐसा है जैसे हिमालय पे चढ़ने जैसी टास्क है, लेकिन असली काम यही है। और अंत में इसको वापस उल्टा करो, अगर वो खुद बदल गया तो उसके परिवार के लोग आसपास में बदलाव ना आए ये संभव नहीं है। परिवार के लोग बदल गए तो उस मोहल्ले में बदलाव ना आए ये संभव नहीं है। और सारा मोहल्ला एक जैसे बदल जाए तो जो है उस शहर पे ना बदलाव आए, उस देश पे ना बदलाव आए, सारी दुनिया पे उसका असर ना पड़े, संभव नहीं है। सो, लेकिन it has to start from you, बस यही सूत्र है। और बदलने के लिए करो क्या, मतलब आपको एक ये भी तो होता है ना क्वेश्चन कि चलो okay I am ready to change myself, लेकिन मैं इसके लिए करूँगा क्या? तो मैं बोलूँगा कि बॉस पहले राउंड में तो सिर्फ एक घंटा अड़तालीस मिनट आप अपना निकाल लो। पॉडकास्ट है जिसको नाम दिया हुआ सफलता के सात सरल नियम। जिन लोगों ने देखा हुआ है उन लोगों को पता है कि what I am talking about, उनको उस पर काम करना है कि बहुत साधारण किस्म के सात नियम दिए हुए हैं जिस पे किसी बाहर वाले का कोई जोर नहीं चलता कि वो आपको रोक सके, वो सिर्फ आपको बदलने के लिए। तो उसको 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 सुनो और आपको जचे तो उस पर अप्लाई करो। पहले राउंड में सिर्फ एक घंटा अड़तालीस मिनट निकालो। तो अगर आपको नहीं पता वो कहाँ पे है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, या आप मेरे यूट्यूब चैनल पे देख लो या फेसबुक पे देख लो। क्या होगा उससे? सबसे पहली बात तो उससे डेफिनेटली डेफिनेटली आप एक बेहतर और सफल आदमी के बनने की राह पर चल पड़ोगे। इमीडिएटली सुनते ही आपको पता चल जाएगा, जैसे जैसे काम करोगे आपको पता चल जाएगा ये राह आपको उस तरफ ले जा रही है जो आपको एक हर दिन एक बेहतर आदमी बनाती है और हर दिन एक आपको सफल आदमी बनाती है। जब आप एक नए रास्ते पे चल पड़ोगे, अपने आप ये होगा कि उस राह पर चलने के साथ साथ आपके साथ ग्रेजुअली ऐसे लोग जुड़ेंगे जो उसी राह पे चलने के लिए आपके साथ साथ आए हैं। आपके राहगीर साथी जो होंगे वो उसी आप जैसे किस्म के लोग ही बनेंगे जो अपने अपने अंदर बदलाव लाने की कोशिश कर रहे हैं। उसका मतलब ये होता है कि आपका जुड़ाव, आपके आसपास के जुड़ाव जो है एक नेचुरल तौर के ऊपर ऐसे लोगों के साथ बनता चला जाएगा जो सकारात्मक हैं, पॉजिटिव हैं, जिनके अंदर पॉजिटिव एनर्जी जनरेट होती है और जो नेगेटिव लोग हैं वो आपसे धीरे धीरे अपने आप दूर होते चले जाएंगे। ये ऑटोमेटिक है, गायब नहीं होंगे, दूर होते चले जाएंगे। क्योंकि जो नज़दीक के लोग हैं, अड़ोसी पड़ोसी हैं या परिवार के लोग हैं, तो वो कहीं दूर नहीं जा रहे। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप उनसे छुटकारा पा सकते हो, लेकिन डेफिनेटली वो आपको प्रभावित कर पाने की बजाय आप उनको प्रभावित कर पाओगे, ऐसी संभावना बढ़ जाती है। और जो रह गए, फिर भी बहुत नेगेटिव लोग आपके सिस्टम में रह गए, तो उनको हैंडल कैसे करो? तो उसके लिए एक वर्ड है जो बहुत ही खूबसूरत वर्ड है, जिस वर्ड को मैं बोलता हूँ युक्ति। तो इस युक्ति का इस्तेमाल करके आप उन लोगों को बेहतर ढंग से हैंडल कर सकते हो जैसे अभी तक हैंडल करते आ रहे हो। इस ढंग से हैंडल कर सकते हो कि वो जो कुछ भी आपके ऊपर डालें उस सिचुएशन से आप कोई बेहतर तरीका निकालो जिससे उसको हैंडल कर सको। वो कैसे होगा? ये जो युक्ति जो शब्द है ना, ये मुझे बड़ा प्रिय है। लेकिन जो मैंने सबसे पहली बार इस शब्द को एक सही, एक मीनिंगफुल अंदाज में सुना तो वो आर्ट ऑफ लिविंग के गुरु गुरुजी जो हैं श्री श्री रविशंकर जी, उनकी द्वारा सुनाई गई एक कहानी से सुना था कि उनके जो वो कोर्स, एक बेसिक कोर्स सिखाते हैं, तो उसके अंदर एक डायलॉग है जिसको वो सिखाते हैं कि show anger but don't be angry, मतलब गुस्सा दिखाओ लेकिन अंदर से गुस्सा नहीं हो तब भी गुस्सा दिखाओ। तो उसके लिए उन्होंने एक कहानी सुनाई थी कि एक गांव होता है जिसके अंदर एक सांप था जो लोगों को डस लेता था, ग्रामीण लोगों को। तो उस गांव के लोग उस सांप से बड़ा खौफ ज़्यादा रहते थे, बड़ा डरे डरे रहते थे कि जो है कि इसको कैसे हैंडल करें। तो इत्तेफाक से क्या हुआ कि एक साधु महाराज गांव के अंदर आए। तो साधु महाराज गांव में आए तो गांव वालों ने उनको अपनी कहानी सुनाई कि ऐसे ऐसे करके सांप सांप से बड़े दुखी हैं, ये काट जाता। तो साधु महाराज ने सांप को बुलाया, कहानी के तौर पे ही बुलाया और उसको जो कुछ भी कहा, जैसे भी समझाया, तो सांप ने इसके बाद तय किया कि वो उसके बाद अब किसी को तंग नहीं करेगा। Over a period of time समय निकल गया। कुछ महीनों बाद साधु महाराज फिर गांव के आसपास से निकल रहे थे, तो उन्होंने कहा चलो गांव से पता करते हैं कि गांव की क्या हालत चल रही है। तो वहाँ देखा तो एक पेड़ के नीचे गांव से ऐन पहले जो सांप था, वही सांप, सेम सांप जो है वो घायल अवस्था के अंदर पड़ा था। तो साधु महाराज ने उससे पूछा कि तेरी ऐसी हालत किसने कर दी? तो उसने कहा महाराज आप मुझे कह गए थे कि किसी को कुछ नहीं कहना, तो उसके बाद से गांव वालों ने तो जो मुझे मार मार के मेरे को अधमराई कर दिया, और ये हालत मेरी गांव वालों ने कर दी, क्योंकि अब मैं उनको कुछ कह तो सकता नहीं, काट तो सकता नहीं, आपकी बात मानते। तो साधु महाराज ने उसको बोला कि अरे भले आदमी, तेरे को काटने से मना किया था, तेरे को फुफकारने से मना नहीं किया था।
तो फुफकार तो तू सकता ही है ताकि तेरा एक डर बना रहे, लेकिन तू एक्चुअली कोई डैमेज ना करे। और इसको गुरुजी ने इस कहानी को कहा कि ये युक्ति की तरह ऐसे सिचुएशंस का इस्तेमाल करना चाहिए। तो जो आसपास के जो डिफ़िकल्ट लोग रह गए हैं, जिनसे जो हमारे बदलने के बावजूद भी जिनके अंदर कोई बदलाव नहीं आता, वो फिर भी अपनी टेंडेंसी के साथ ही चलते रहते हैं। और लेकिन हम उनके इतने नज़दीक हैं कि हम उनसे दूर नहीं जा पाते, कि हमारे पास ऐसा कोई रास्ता नहीं है कि हम उनसे, उनको अपने जीवन से काट सकें। तो उनको हैंडल कैसे करें के लिए जो एक जो वर्ड है, मैं आपको बोलूँगा युक्ति का इस्तेमाल करो। युक्ति कैसे आती है कि फिर यही है कि सफलता के साथ सरल नियम का आप इस्तेमाल करोगे तो उससे आपकी मनोस्थिति जो बदलती है, उससे आपकी बुद्धि भी, उसकी भी एक्सरसाइज होती है और बुद्धि आपकी शार्प हो जाती है और आपको ऐसे सॉल्यूशन नज़र आते हैं जो पहले नज़र नहीं आते थे। कुछ कहानियों से समझाता हूँ। तो कहानियाँ फिर वापस ये है कि मैंने उसको जैसे हिस्सों में बांटा हुआ कि एक आ, कहानी ऐसे लोगों के लिए जो समाज के लोगों के लिए, एक ऐसे समझो जो काम के लोगों के लिए, एक ऐसे जो परिवार के लोगों से। जैसे पहले तीन कहानियाँ थे, ऐसे तीन कहानियाँ हैं, कैसे भी जोड़ लो। तो कहानी है एक वजीर और एक राजा की, क्योंकि राजा के पास एक वजीर होता था और बहुत ही बुद्धिमान वजीर था, बहुत ही काम करने वाला वजीर था और राजा उसके ऊपर बड़ा विश्वास करता था और राजा के साथ वो कई साल से जुड़ा। लेकिन राजा तो राजा, जैसे अगर आप किसी कंपनी में काम करते हो तो वहाँ का बॉस तो वहाँ का बॉस है, या आपका क्लाइंट है, कोई बहुत इंपॉर्टेंट क्लाइंट है, अगर आप व्यापार करते हो बहुत ज़्यादा आपको इनकम देता है तो क्लाइंट तो क्लाइंट है, वो तो हमेशा ही आपसे ऊपर रहता। तो ऐसे राजा ऊपर ही था और एक दिन किसी बात पे राजा को गुस्सा आ गया। तो राजा को गुस्सा आया तो उसने क्या किया, उसने वजीर को सजा दे दी कि इसको फांसी पे चढ़ा दो। अब चढ़ा दो फांसी पे। तो वजीर को उठा के उसके जेल में डाल दिया। अब बेचारे के परिवार वालों का क्या हाल हुआ होगा देखो। तो अब एक दिन पहले जब राजा ने कल जैसे उसको फांसी पे चढ़ाना, तो एक दिन पहले राजा के ख्याल में आया कि चलो मैं देख के आता हूँ कि जेल में उसकी हालत क्या है। तो वजीर के पास पहुंचा, तो वजीर को देखा, तो वजीर ने उसको देखते ही वजीर ने रोना चालू कर दिया। अब राजा को बड़ी हैरानी हुई। राजा ने उसको कहा कि देख, मैं तुझे बहुत बरसों से जानता हूँ और मुझे पता है कि तू कोई हिम्मत में कमी वाला आदमी नहीं है कि तू मौत को देख के या तेरे सामने मृत्यु आ गई तो तू उसको देख के तू भी रोने लग जाए। तो ये समझ नहीं आया मुझे कि वाई यू आर क्राइंग. तो वजीर ने कहा कि नहीं नहीं, मैं अपनी मौत से, मौत तो मेरे को आज मरना है, कल मरना है, किसी वक्त पे तो मरना ही है, उससे नहीं रो रहा। मुझे सिर्फ ये है कि मैं over a period of time कोई मैं एक ऐसे घोड़े के खोज में था कि एक ऐसा घोड़ा ढूंढ सकूं जिस पे कुछ मेरे को काम करना था, जिससे कि वो घोड़ा उड़ने वाला घोड़ा बना सकूं। तो मैं छुपे छुपे तौर के ऊपर आपके लिए काम कर रहा था कि ताकि आप पूरी दुनिया के अंदर ऐसे सम्राट बन जाओ जिसके पास उड़ने वाला घोड़ा हो, कि जो हवा में उड़े।
तो वो नस्ल जो मुझे चाहिए थी जिस घोड़े की, कि जो उस काम में मेरे हेल्प कर सकती उस एक्सपेरिमेंट में, तो नस्ल का घोड़ा या वो राइट घोड़ा मुझे कभी दिखा नहीं। लेकिन जिस घोड़े पे आप आ रहे थे, आज मैंने जैसे ही उस घोड़े को देखा तो वो उस नस्ल वाला घोड़ा दिख गया। तो मैं इसलिए रो रहा हूँ कि जब मेरे को कल मरना है तो ये अब दिखा मेरे को घोड़ा, तो अब जो मेरा काम है वो अधूरा रह जाएगा। अब नेचुरली राजा को जो है वो पहले तो विश्वास नहीं आया कि कोई घोड़ा उड़ सकता, लेकिन फिर उसको वजीर का पता था कि जो है कि ये तो बहुत इंटेलिजेंट आदमी है। तो उसने बोला कि अपने मन, पहले अपने मन में सोचा कि जो है कि अरे यार ये अगर किसी तरह ऐसा कर सके तो देखो मेरा कितना नाम होगा कि मेरा घोड़ा है, उड़ने वाला घोड़ा है मेरे पास, पूरी दुनिया में कितना नाम हो जाएगा। तो उसने, और इसमें है क्या, ज़्यादा से ज़्यादा अगर नहीं हो पाएगा तो मैं इसको वापस मौत की सज़ा तो इसको कभी भी दे देंगे। तो उसने वजीर से पूछा तेरे को इसमें कितना समय लगेगा? तो वजीर ने कहा मुझे कम से कम एक साल लगेगा। तो राजा ने कहा चलो ठीक है, एक साल के लिए मैंने तेरे को छोड़ दिया, तू इस पर काम कर, अगर एक साल बाद घोड़ा उड़ा नहीं तो मैं तुझे मृत्युदंड दे दूंगा। ठीक है जी। अब वजीर घर पहुंचा अपने, तो उसकी पत्नी उसको देख के हैरान हो गई कि कैसे छूट के आ गए। और उसने बोला कि जब ये इसने कहानी सुनाई तो पत्नी ने बोला कि देखो ऐसा है कि मुझे तो पता है कि आप ऐसा कोई काम नहीं कर रहे थे जिससे उड़ने वाला घोड़ा बना सको आप। तो वजीर ने बोला कि देखो ऐसा है कि अभी तो फ़िलहाल ये ज़रूरी था कि मैं और वक्त बाय करूं, एक साल बाद किसने देखा है, एक साल बाद राजा हो ना हो, मैं हूँ ना हूँ, घोड़ा हो ना हो, तो एक साल के बाद एक साल के बाद देखेंगे। और कहानी ये कहती है कि एक साल के बाद ना वजीर रहा, ना राजा रहा और ना घोड़ा रहा। कहानी नंबर दो पे चलते हैं। कहानी नंबर दो ऐसी है कि आप समझो एक रस्टिक गांव की कहानी है, एक, एक पुराने गांव की कहानी है कि एक जाट के पास एक घोड़ा था। पहले वाला घोड़ा नहीं, ये इसके पास एक घोड़ा था, मजबूत सुल्तान जैसा घोड़ा, जैसा बाबा भारती और सुल्तान की कहानी में एक बिल्कुल एकदम सफ़ेद जानदार जो इलाके के अंदर जाना माना मजबूत घोड़ा था। तो उस घोड़े को एक बार एक बनिया था उसी गांव के का ही, वो इसके पास चौधरी के पास आया, जाट के पास आया और इसको बोला कि ये घोड़ा मुझे दे दो, इस घोड़े के दाम बताओ कितने लोगे। तो इसने जाट ने बोला कि ये मेरे को घोड़ा बेचना नहीं है, मैं घोड़ा क्यों बेचूंगा, ये मेरा तो बहुमूल्य घोड़ा है। तो बनिए ने उसको बोला कि देख ऐसा है कि बहुमूल्य होगा कोई बात नहीं, लेकिन अगर तुझे बेचना हो तो मैं तुझे इसके दस हज़ार रुपये दे सकता हूँ। जाट हंसा, उसने बोला ना ना मुझे कुछ नहीं चाहिए।
अपना लाला जी बाहर निकले, थोड़ी दूर तक गए होंगे, दस बीस मिनट दूर गए होंगे। जाट अपने घर में आया, उसने देखा तो घोड़ा मरा हुआ था। समहाउ डेथ कभी भी हो सकती है, तो घोड़ा मर गया था। अब जाट ने कहा अरे भगवान, अभी तो जो है दस हज़ार रुपये घर चल के आए थे अपने आप, हाँ, और मैंने मना कर दिया। और भागा भागा गया लाला जी के पास और उनको रोका और उसने कहा लाला जी एक बात बताओ कि आपने क्या प्राइस बोला था, मैंने ढंग से सुना नहीं। तो लाला जी ने बोला कि जो है कि मैंने तो दस हज़ार रुपये बोले थे। कहता ठीक है जी, लाओ गिनवाओ दस हज़ार रुपया। तो जो है बात मैंने मान ली, घोड़ा आपको दे दिया। लाला जी ने दस हज़ार रुपये गिन के दे दिए। इन्होंने कहा जी आप चले जाओ मेरे घर के अंदर, वहाँ पे आपको घोड़ा पड़ा मिलेगा। ये नहीं कहा जिंदा मिलेगा मरा मिलेगा, उसने अपनी चालाकी की कि घोड़ा मरा हुआ पड़ा मिलेगा, वहाँ चले जाओ आप घर पे। और इसके बाद गायब हो गया। अब नेचुरली जाट को तो पता था कि घोड़ा मरा हुआ है, तो कई दिन तक, अगले कई दिन तक छुपता लुकता घूमता रहा अपने गांव में कि कहीं लाला जी का सामना ना हो जाए, कहीं बनिया का सामना ना हो जाए। लेकिन छोटा सा गांव, एक दिन अचानक दोनों का आमना सामना हो ही गया। अब जाट आंखें नीची करे, उसको तो पता है उसने धोखा दिया, और लाला जी जो है वो अपनी कुछ और ही बात किए चले जा रहे हैं। और भाई चौधरी कई दिन हो गए दिखा नहीं, क्या बात, सब ठीक है घर परिवार में? तो फाइनली जाट से रहा नहीं गया, उसने कहा लाला जी एक बात बताओ, मैंने उस दिन आपको भेजा था घोड़ा, आपको घोड़ा मिल गया था, ठीक ठाक था? अरे ना ना ना, घोड़ा कहाँ मिला, तू तो बहुत बढ़िया, तेरा तो तू तेरी तो बात से मेरे को तो मेरी तो बहुत बढ़िया काम हो गया। तूने, मैंने तेरे को दस हज़ार रुपये दिए, जैसा तूने बोला था घर जाना मेरे घोड़ा पड़ा मिलेगा, मैं तेरे घर गया तो देखा घोड़ा तो पड़ा क्या, घोड़ा तो मरा हुआ था। अब मैंने कहा यार ये तो नुकसान हो गया, अब क्या करूं? तो मैंने इमीडिएटली क्या किया कि मैंने एक लॉटरी का इनाम निकलवा दिया कि एक एक रुपए की लॉटरी का इनाम निकलवा दिया, एक एक लाख रुपए की लॉटरी दो और जिसकी लॉटरी निकलेगी उसको दस हजार रुपये वाला घोड़ा मिलेगा इनाम में। तो, तो बहुत सारे लोगों ने खरीद ली, बीस एक हजार लोगों ने जो है लॉटरी खरीद ली। फिर मैंने एक आदमी का इनाम निकाल दिया और इनाम निकाला और उसको कहा जा भाई घोड़ा वहां चला जा, वहां तेरे को घोड़ा पड़ा मिलेगा जैसा तूने मुझे कहा था। कहता वो गया घोड़ा देखने और उसने आके कहा अरे लाला जी वो घोड़ा पड़ा नहीं, घोड़ा तो मरा हुआ है, मर गया वो तो। तो उन्होंने कहा अच्छा मर गया तो कोई बात नहीं भाई, ये ले अपना एक रुपया उल्टा ले ले, वापस ले ले अपना एक रुपया जो तूने लॉटरी पे खर्च किया था। तो तेरे दस हजार थे दिए, मेरे बीस हजार बन गए। युक्ति नंबर दो हो गई। और फाइनली तीसरी कहानी, तीसरी कहानी ये कहती है कि एक मारवाड़ी सेठ एक बार एक पानी के जहाज़ से अपने शहर की तरफ आ रहा था, नगर सेठ था। तो अचानक क्या हुआ कि समुद्र में तूफान आ गया, भयंकर तूफान। इतना तूफान आया कि ऐसा लगा कि आज तो गए। अब जब इतना तूफान आ गया तो मारवाड़ी आदमी ने अपना भगवान को कसम खाई कि जो है कि आज मेरे को किसी तरह बचा दो, तो जो मेरा अपना मकान है ना उसको बेच के मैं गरीबों में बांट दूंगा अपने शहर में। इत्तेफाक की बात थी, जैसे भगवान ने सुन ली तो इमीडिएटली तूफान रुक गया और सब लोगों की जान बच गई। अब उस जहाज पे जो और लोग थे आसपास वो आ गए और उन्होंने कहा लाला जी जो आपने बात कही ये तो इससे तो हो गया, अब आप कहीं ऐसा मत करना, चूक जाना अपनी बात से, तो ये आपकी वजह से हम सब लोगों की जान बच गई। अब लाला जी को तो पता था कि जो है कि उन्होंने कौन सी ये जो प्रार्थना की थी तो इसकी इसमें ये करना ही था, लेकिन अब बहुत लोगों ने सुन ली थी बात। अब जहाज जब उनके नगर पहुंचा तो ये बात तो बिल्कुल तेजी से फैल गई पूरे शहर में कि ये, और सबसे बड़ा मकान था नगर सेठ का, उतना आलीशान मकान किसी का नहीं था कि ये मकान बेच के और ये सारा पैसा तो गरीबों में बांटा जाएगा। तो अब क्या करें? तो उन्होंने क्या किया कि एक मुनादी कराई कि जो है जी ये घर बेचना और एक रुपए में बेचना, एक रुपए में मेरे को ये घर बेचना है, लेकिन शर्त यह है कि जो ये घर खरीदेगा वो इसके साथ एक बकरी है मेरी, उसको बकरी भी लेनी पड़ेगी। तो अब लोगों को समझ में नहीं आया कि इतना बड़ा इतना आलीशान मकान एक रुपए में कोई दे रहा है, क्यों दे रहा है एक रुपए में, ये तो करोड़ों अरबों रुपए का मकान है। तो अब जब बोली वाले दिन लोग इकट्ठे हुए, जो प्रोस्पेक्टिव ग्राहक थे, प्रोस्पेक्टिव बायर थे, जब वो आए तो उन्होंने कहा जी एक रुपए में हम आप जो बक, बकरी दे रहे हो साथ में वो बकरी भी ले लेंगे, तो हमें एक रुपए में हमें दे दो मकान ये। तो लाला जी ने कहा बकरी, ये जो मकान तो एक रुपए में ही है, लेकिन ये जो साथ में बकरी है ये से पाँच करोड़ रुपए की है, ये साथ लेनी पड़ेगी, ये इसकी दाम का, ये इसकी शर्त है इस मकान को बेचने की। अब नेचुरली वो मकान बिका, बकरी भी बिकी, बकरी भी गई साथ में। तो लाला जी ने क्या किया, लाला जी ने जो मकान बिका था उससे जो पैसे मिले थे यानी एक रुपया, वो गरीबों में बांट दिया एज ही प्रॉमिस्ड। तो बेसिकली आइडिया क्या है, आइडिया ये कि टफ से टफ कंडीशन में भी फंस जाओगे ना तो आपको ये सब युक्ति के एग्जाम्पल हैं। ये अगर इनको अपना लगा के देखोगे, से जैसे अगर वजीर और उसमें देखो तो मैं कहता हूँ आपके काम की जगह हो गई। अगर जो घोड़े और लाला जी की कहानी देखो तो वो आप ऐसे समझो कि आपके आसपास के लोग हैं जो आप, जिन पे आप ट्रस्ट करते हो, जिनके साथ आप उठते बैठते हो, वो अगर धोखा दे जाएं तो उस सिचुएशन को कैसे हैंडल करो। या फाइनली अगर समाज आपके ऊपर कोई प्रेशर डालता है, जैसे लाला जी की कहानी है कि जिसके अंदर समाज के प्रेशर के अंदर आपको जो काम करने होते हैं तो उसको युक्ति लगा के कैसे उसमें निकल जाओ। तो युक्ति तभी आएगी इनको हैंडल करने की जो टफ सिचुएशंस हैं या टफ सर्कमस्टांसेस हैं या टफ लोग हैं या टेढ़े मेढ़े लोग जो आपके आसपास हैं, जब आपकी बुद्धि काम करेगी, जब आपकी बुद्धि उस तरीके से सोचेगी। शार्प और प्रखर बुद्धि की इसलिए भी ज़रूरत होती है कि ताकि आप सही और गलत में पहचान कर सको। क्योंकि जैसा बिगनिंग के अंदर या पहले मैंने कहा कि ज़रूरी नहीं कि आपके आसपास के जो लोग हैं कमी उन्हीं में हो, बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है या पॉसिबिलिटी है कि कमियां आप में भी हों, और होता भी है, कमियां तो सब में होती है ना। और जो आसपास के आपके जो लोग हैं उनमें सब ऐसा नहीं है कि आपके दुश्मन हैं, उसमें बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं जो आपके हितैषी होते हैं, चाहे वो परिवार में हो, समाज में हो, दोस्त हो आपके, या रिश्तेदारी में हो, या किसी ऑफिस के अंदर भी हो। तो जो आपके कुलीग्स हैं या बॉसेज हैं, अगर आपके अंदर वो कोई कमी निकाल रहे हैं तो ये हमेशा कोई ऐसा ज़रूरी नहीं होता कि वो आपको नीचा दिखा रहे हैं। आइडिया ये होता है कि अगर आपकी कमी बताएंगे तो आप उसमें ताकि सुधार कर सको और आप बेहतर बन सको। और बेसिकली वो लोग आपका भला चाहते हैं, आपके बुरे में नहीं है। कबीरदास जी ने तो कहा भी है ना कि निंदक निहरे राखिए, आंगन कुटी छवाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाए। बेसिकली इसका सार जो मुझे याद है वो बेसिकली है कि आपके आसपास, आपके घर के अंदर अगर निंदक जो है आपके आसपास होने चाहिए, क्योंकि वो निंदक अगर जैसे एक नहाने के लिए, जैसे अगर शरीर गंदा हो जाता है तो नहाने के लिए हमें साबुन की ज़रूरत होती है, तो सिमिलरली अगर हमारे आसपास ऐसे लोग रहते हैं जो हमारे अंदर अगर कमी देखें और अगर हमें बताएं और हम अगर उस पर रेगुलर तौर के ऊपर इम्प्रूवमेंट करते रहें तो तभी हमारी पर्सनैलिटी के अंदर, हमारे अंदर निखार आता है। बेसिकली सफलता के सात सरल नियम का भी यही अभ्यास है, यही मूल है, यही कि ताकि हम रेगुलर अपने अंदर सुधार कर सकें, कि हम खुद में कमियां देख सकें और अगर आसपास के हमारे हितैषी अगर हमें कुछ बताएं, हमारी बुद्धि उतनी प्रखर होनी चाहिए कि कौन उसमें हमारा हितैषी है और कौन हमारा उसमें बुरा चाहने वाला। एंड फाइनली मैंने वही शेयर किया इसमें जितनी मेरी समझ है, जितना मेरा अनुभव है, उसके बेसिस पर ही मैंने ये व्याख्या कर दी जो की कि आसपास के मुश्किल लोगों को कैसे हैंडल करें। पर्सनली मेरे जीवन में अब तक जितने भी ऐसे लोग आए हैं जो कठिन लोग थे या जो स्थिति आई है, परिस्थितियाँ आई हैं जो कठिन थी, मैंने उनको इन्हीं ढंग से हैंडल किया।
लेकिन अपनी पर्सनल मेरे जीवन में कोई रावण टाइप ना तो कोई व्यक्ति आया और ना कोई ऐसी परिस्थिति आई कि जो उतनी कठिन हो, उतनी मुश्किल हो, जो मैं आसपास लोगों के जीवन में देखता हूँ कि कुछ लोगों के जीवन में वैसी स्थिति आती है तो मुझे उसका कोई अनुभव नहीं कि वैसी स्थिति जब हो तो उसको कैसे हैंडल करें, उसके लिए कितना मनोबल लगता है, उसके लिए क्या बुद्धि लगती है, या उस स्थिति का सामना कैसे किया जाता है। तो इसका अनुभव जो है कम से कम मुझे नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ये बताऊंगा कि अभी एक मेरा एक पॉडकास्ट है जिसका टाइटल है कि मनोबल सफलता की कुंजी है, यानी key to success is your mental strength या माइंड स्ट्रेंथ। तो उसमें किसी ने कमेंट लिखा, मेरे पास एक मैसेज भेजा और उन्होंने मेरे को लिखा कि बॉस ऐसा है कि एक एक्सीडेंट में मेरी रीढ़ की हड्डी टूट गई और मैं पिछले दस साल से बेड रिडन हूँ, तो क्या मनोबल से ये भी ठीक हो सकती है? तो मेरे पास उसका कोई जवाब नहीं था, ऑब्वियसली इसका कोई जवाब नहीं था, क्योंकि ना मैं ऐसी कभी स्थिति में रहा कि मैं उनको ये बता सकूं कि ऐसी स्थिति में उनको क्या करना चाहिए, क्योंकि मैं उस स्थिति में कभी रहा नहीं। तो एक किस्म से ऐसा हो जाता है कि हर चीज़ का आंसर होता नहीं है। मैं आपसे क्या शेयर कर रहा हूँ, मैं आपसे वही शेयर कर रहा हूँ जो अनुभव मेरे अपने जीवन के हैं। तो वही अब, और उम्मीद करता हूँ कि इसमें शायद सब लोगों को उससे कोई मदद ना मिले, लेकिन कुछ लोग ऐसे जीवन में ज़रूर होंगे जिनको वो अनुभव जब वो सुनते हैं, जब उनके साथ मैं शेयर करता हूँ, तो हो सकता है कि वो जिस स्थिति में हो या जिस चीज़ का सामना कर रहे हो उस स्थिति में उनको उससे कोई फ़ायदा हो जाए। और अगर किसी एक व्यक्ति को भी इससे फ़ायदा हो जाता तो मुझे लगता है कि मैं अपने आप को धन्य समझूंगा। इसी के साथ मैं इस पॉडकास्ट का अंत करना चाहूँगा। सच कहता हूँ, दिल से आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप यहाँ तक अंत तक पहुँच गए सुनने के लिए, और ये मानता हूँ कि आप अंत तक पहुँचे यानी आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो मैं चाहूँगा कि आपके अपने जो जानकार लोग हैं आप प्लीज़ उसके साथ उनके साथ शेयर करो, चाहे आप फेसबुक पे शेयर करो, चाहे आप व्हाट्सएप पे शेयर करो, किसी भी तरह शेयर करो, ताकि जो मैसेज है वो ज़रूरतमंद तक पहुँचे। कमेंट करो अगर आपका कोई सवाल है, कोशिश करूँगा उसका आंसर दे सकूँ। और यूट्यूब चैनल पे जाओ, उसको सब्सक्राइब करो, क्योंकि आने वाले वीडियोस ताकि आप तक इंटीमेशन पहुंच सके कि कोई video आया तो आप तक इंटीमेशन पहुंच जाए। और सिमिलर काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोस वहाँ पे हैं, तो हो सकता है कि इस video में आपको कुछ आइडेंटिफाई ना कर पाओ तो किसी और video में ऐसा मिल जाए। तो bye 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 for now. Thank you very much for listening.